हे गाइस, देखो लगभग मैं आपको बता दूँ, आज के डेट में मार्केट का मूड और माहौल ख़राब है। एक्सपायरी है जहाँ पर लगभग मैं आपको बोलूँ एक्सपायरी आ रहा है तो लगभग येस्टरडे ही फॉरेन वाले ने 5000 करोड़ के आसपास लमसम उन्होंने माल बेच दिया, मतलब 4700 करोड़ के आसपास धड़ाक से मतलब एक ही बार माल बेच दिया गया बाजार में। पहली चीज़ लगभग आप देखोगे तो लगभग डाउजो में आपको गिरावट देखने को मिला, नैस्डैक में गिरावट देखने को मिला, एसजीएक्स निफ्टी में गिरावट देखने को मिला, मतलब ग्लोबल संकेत भी ख़राब है और हमारे निफ्टी में भी आपको गिरावट देखने को मिला, तो हर जगह आपको गिरावट का माहौल देखने को मिल रहा है। इसमें बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो लगभग वीक परफॉर्म करेंगे, सही है। तो उसी में से एक Surya Roshni है जिसको लगभग 100 करोड़ से भी ज़्यादा का ऑर्डर मिला और कंपनी ऑलरेडी गिरी हुई है। यह है Surya Roshni जिसको लगभग 124 करोड़ का ऑर्डर मिला है, समझ लो। और कंपनी देखोगे तो बहुत अच्छी लेवल से गिर चुकी है, मतलब 30-40% गिर चुका स्टॉक। देखेंगे तो देख सकते हैं 38 मतलब 40% स्टॉक गिरा हुआ, देख सकते हैं एग्जैक्ट 40% गिरा हुआ, समझ रहे हो। तो मैं आपको बोलूँगा ठीक है, देखो Surya Roshni जितना गिरा हुआ है इसका एक चार्ट पैटर्न है, ये टेक्निकल के दम पे गिरा हुआ है, समझ रहे हो कि ये बहुत ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, एक प्रॉफिट बुकिंग होता है, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, तो ये इस तरीके से चलता है। हर बार इसमें यही होता। जहाँ पर अगर आप देखोगे हर बार देखो यहाँ पर भी वही हुआ था, फिर यहाँ पर भी वही हुआ था, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, अब देखो सेम वहाँ पर भी। आप बोलोगे भाई यहाँ यहाँ तो पता नहीं चला। देखो ये चार्ट आगे जितने बड़े बनते जाते हैं ना तो पीछे वाले चार्ट जो होते हैं वो छोटे-छोटे दिखाई देते हैं, इस वजह से हमें पता नहीं चल पाता है। तो अगर आप परसेंटेज वाइज देखोगे तो लगभग यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, देख सकते हैं 60% का यहाँ गिरावट देखने को मिला था, यहाँ पर भी 50% था, यहाँ पर भी 50% था, यहाँ पर 80% था, फिर यहाँ पर आपको गिरावट देखने को मिला, लेकिन फाइनली स्टॉक ऊपर जाता। कंपनी के पास लगभग ये मिलाकर दो अच्छे ऑर्डर आए हैं। ये कंपनी ज़्यादातर एक्सपोर्ट वगैरह भी करती है, देख सकते हो 60% market share in export from India. और ये कंपनी लगभग पाइप वगैरह के लिए भी काम करती है और एलईडी वगैरह के लिए भी काम कर लेती है। जहाँ पर देखेंगे तो कंपनी बता रही है प्रकाश सूर्या है, प्रकाश सूर्या, उसके बाद स्टील पाइप है, स्ट्रिप सेगमेंट है, समझ लो लाइटिंग वगैरह के प्रोडक्ट हैं और एलईडी वगैरह के बारे में तो आपको पता ही है, है कि नहीं, एलईडी वगैरह के बारे में तो आपको पता ही है, समझ रहे हो। तो ये सारा कामकाज ये खुद ही करता। तो मैं आपको बोलूँगा देखो कंपनी अच्छा है, कंपनी ने इन्वेस्टमेंट भी कर रखा है अपने कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए। कंपनी को दो ऑर्डर भी मिल चुका है, लगभग दो तीन मतलब तीन चार महीने के आसपास दो ऑर्डर मिल चुका है। तो कंपनी मैं आपको बोलूँगा अच्छा है, बस टेक्निकली थोड़ा करेक्ट हो रहा है, अब 40% गिर चुका है और थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, उसके बाद ये स्टॉक भागना दोबारा शुरू करेगा और एक नए लेवल को टच करेगा। ये देखो ये जो, आ, ये जो पाइप वगैरह बनाते हैं ये लगभग एग्रीकल्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर, गैस, ये सारी चीज़ों में इनका यूज़ किया जाता है। ये जो पाइप वगैरह देख रहे हैं, समझ लो, तो ये पाइप वगैरह भी बनाती है स्टील के, जो काफ़ी ज़्यादा हाईली डिमांडेड होते हैं और स्टील के प्रोडक्ट भी काफ़ी ज़्यादा मैं आपको बोलूँगा डिमांड में रहेंगे। और स्टील का प्रोडक्शन भी मैं आपको बोलूँगा बढ़ने वाला है, क्योंकि स्टील के पास डिमांड काफ़ी ज़्यादा। हमारे पूरे भारत में लगभग 100 मैट्रिक टन के आसपास प्रोड्यूस किया जाता है, सही है, प्रोडक्शन किया जाता है। लेकिन भारत सरकार चाहती है कि 150 मैट्रिक टन हो जाए, 150 मैट्रिक टन हो जाए। लेकिन इसकी वजह से सरकार ने इंसेंटिव वगैरह दिए हैं, तो कंपनियों का मानना है कि लगभग 125 मैट्रिक टन के आसपास हो जाएगा, 125, लेकिन फिर भी 150 के आसपास नहीं हो पाएगा, समझ लो। फिर भी हम यहाँ तक नहीं पहुँच सकते। लेकिन चाइना पता है कितना मैट्रिक टन प्रोडक्शन करता है वो स्टील का, 1100। हम तो उसका 100 ही है, 1000 अगर करना पड़ जाए तो और कितना क्या हो जाएगा। तो ये डिफरेंस है। और हमने चाइना से ये सारी चीज़ें लेना बंद कर दिया, मतलब हमारे पास एक बहुत बड़ा डिमांड है, हमारे पास भारत जैसा मार्केट है जहाँ पर बाहर से लोग आते हैं इन्वेस्टमेंट करने के लिए, काम करने के लिए। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा Surya Roshni जैसे स्टॉक्स को लंबे समय के लिए रखें, अच्छा रहेगा। लंबे समय में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कभी-कभी बाय ऑन डिप्स भी आता है मौका। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना demat account angel में ओपन कर सकते हैं, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हैं। जो चार्जेस वगैरह रहेगा बहुत छोटा होगा भाई। Demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं।